देखो, Reels एडिट करते वक्त तुम्हें तब तक ही मजा आने वाला है जब तक तुम उसे इंस्टाग्राम में अपलोड करके अपनी बेइज्जती नहीं करा लेते और इंस्टाग्राम तुम्हारे हाई क्वालिटी वीडियोस को कंप्रेस करके अपनी औकात नहीं दिखा देता। जिसके पीछे मेरे ओपिनियन में इसका सबसे बड़ा रीजन है कलर कंप्रेशन, जो बहुत से लोगों को पता भी नहीं। इसीलिए आज के इस वीडियो में मैं तुम्हें किसी भी तरह के Shorts या फिर Reels को हाई क्वालिटी में एडिट करने का project settings and export settings को बहुत ही क्लियर वे में समझाऊंगा with the right colour space settings. तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। ओके, तो DaVinci Resolve open करने के बाद सबसे पहले हमें जाना है यहाँ SITTINGS में, जो कि है हमारा Project Settings. इसे ओपन करके हम जाएंगे अपने मास्टर SITTINGS में, जिसके अंदर हमें मिलेगा टाइमलाइन फॉर्मेट। यहाँ हमारे पास दो मेन चीज है। फर्स्ट है टाइमलाइन रेजोल्यूशन, जो कि अभी हमारा है 4K। सो मैंने अभी अपने वीडियो को 4K में शूट किया है, तो मैं इसे अभी 4K रखूंगा, बट मेक श्योर कि तुम इसे यहाँ यूज वर्टिकल रेजोल्यूशन में चेक रखो ताकि तुमको एक यहाँ वर्टिकल एस्पेक्ट रेशियो का टाइमलाइन मिले। ओके, एंड then इसके बाद है हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑप्शन, जो कि है टाइमलाइन फ्रेम रेट, एंड ये यहाँ हमेशा रहेगा 30 एफपीएस में, यानी कि 29.97 एंड 30 एफपीएस इसलिए क्योंकि most of the social media यहाँ 30 एफपीएस ही वीडियो फॉर्मेट सपोर्ट करते हैं, ठीक है, लाइक इंस्टाग्राम, टिकटॉक या फिर किसी भी तरह का वर्टिकल वीडियोस। ओके, सो ये हमें यहाँ दो चीज केवल सही से चेक करना है। बट रेजोल्यूशन यहाँ अगर आपका कम हो, लाइक आपने अगर एचडी में शूट किया है 1080p में, तो आप इसे यहाँ से 1080p में रखेंगे इस तरह से, ठीक है। मैंने अभी शूट किया है 4K में, तो मैं इसे 4K में रख रहा हूँ और इसे मैं वर्टिकल कर रहा हूँ। इसके बाद हम आएंगे अपने कलर मैनेजमेंट में, जिसके अंदर हमारे पास मिलेगा कलर स्पेस एंड ट्रांसफॉर्म्स। तो हमारा यहाँ पहला है कलर साइंस, जो कि हम यहाँ चूज करेंगे DaVinci YRGB, and इसके बाद हमारा टाइमलाइन कलर स्पेस हम चूज करेंगे DaVinci वाइड गैमेट इंटरमीडिएट, जो कि एक वाइडर कलर स्पेस है और ये पूरा एक मैनुअल कलर स्पेस है। सो मैनुअल इस तरह से कि DaVinci Resolve के अंदर हमें पूरा नोड बेस्ड यहाँ अपना कलर ग्रेड करना पड़ता है अगर हम इसे सेट करेंगे तो, जो कि कलर स्पेस के बारे में मैंने बहुत ही इन डेप्थ अपने कलर ग्रेडिंग वाले वीडियो में बात की हुई है, तो आप उसे चेकआउट कर सकते हो। Okay, so this is our timeline colour space. इसके बाद हमारा लास्ट ऑप्शन जो कि है output colour space rec dot seven nine gamma two point four, जो कि social media and most of the broadcast में यहाँ सूटेबल है। ओके, सो हम इसे यहाँ से सेट करेंगे और यहाँ सेव करेंगे। So we are done with our project settings. उसके बाद यहाँ एडिट टैब के अंदर हमें सिंपली यहाँ अपना टाइमलाइन क्रिएट करना है। सो मैं यहाँ जाऊंगा अपने मीडिया पूल में और मैंने ऑलरेडी एक स्पेशल फोल्डर बनाया हुआ है अपने टाइमलाइंस के लिए, तो मैं यहाँ इस ब्लैंक स्पेस पर राइट क्लिक करूंगा और यहाँ से timelines and then create new timeline, और यहाँ जस्ट इसे नेम दूंगा like reel dash two, and do make sure कि यहाँ ये यूज Project Settings यहाँ चेक रहे ताकि ये आपका वही Project Settings का सारा SITTINGS ग्रैब करे। ओके, सो हम यहाँ इसे क्रिएट करेंगे and we have our timeline. So अभी ये ब्लैंक है, हम ऑफकोर्स यहाँ कुछ एडिटिंग करेंगे, लाइक मैं अभी अपने इसी सारे एलिमेंट को यहाँ कॉपी कर रहा हूँ, यहाँ से कंट्रोल सी और यहाँ पेस्ट कर रहा हूँ जस्ट डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए। ओके, एंड ये मेरा टाइमलाइन जो कि इस तरह से है। मैंने इसके बारे में भी पूरा एक फुल कोर्स बनाया है यूट्यूब पर ही, अगर आपने उसे नहीं देखा है तो आप उसे चेकआउट कर सकते हो। सो ये है मेरा टाइमलाइन और अब हम जाएंगे अपना मेन काम में, एंड वो है डिलीवरी, यानी कि EXPORT SETTINGS में। तो इसके लिए सिंपली हमें जाना है लास्ट पेज पर एंड ये है हमारा डिलीवर टैब। उसके बाद हम आएंगे अपने कस्टम EXPORT में, ओके, और यहाँ अपना फाइल नेम देंगे, लाइक मैं इसे नेम दे रहा हूँ फाइनल ओके, इसके बाद चूज अ लोकेशन जहां आपको इसे सेव करना है, देन रेंडर में सिंगल क्लिप। उसके बाद वीडियो के अंदर आपको यहाँ EXPORT वीडियो में चेक करना है और यहाँ से फॉर्मेट रखना है आपको क्विक टाइम। लाइक मोस्टली अगर आप आईफोन यूज करते हो तो ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा सुटेबल है, एम पी फोर से ये ज्यादा सुटेबल है। तो आप इसे एम पी फोर या फिर क्विक टाइम दोनों में ही सेट करो, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों में ही ये, अ, सिमिलर काम करता है। उसके बाद कोडेक मैं रखता हूँ इसे H dot two six four and encoder हमारा रहेगा एनवीडिया, जो कि मेरा अभी जीपीयू है, ठीक है। अगर आपका ये यहाँ ना दिखे तो आप इसे ऑटो में रखिए। उसके बाद यहाँ रेजोल्यूशन जो कि आपको सेट करना है ऑलवेज टेन एटी पी में, टेन एटी पी यानी कि एच डी में। तो मैंने अभी एडिट किया है फोर के में ताकि मैं इसे पूरा डिटेल में यहाँ एडिट कर सकूं, बट EXPORT करते वक्त हम इसे यहाँ डाउन करेंगे टेन एटी पी में, जो कि हमारे Reels, टिकटॉक या Shorts के लिए सूटेबल है। इसके अबव यानी कि इससे ज्यादा हाई क्वालिटी का अगर आप यहाँ एडिट करते हो और EXPORT करते हो तो अपलोड के बाद ये पूरा कंप्रेस ही हो जाएगा, इसे इंस्टाग्राम या टिकटॉक इसे कंप्रेस कर ही देगा। ओके, तो हम इसे यहाँ एच डी में ही रखते हैं ताकि कंप्रेशन करने की जरूरत ना पड़े किसी भी सोशल मीडिया ऐप को। देन मेक श्योर कि आपका ये यूज वर्टिकल रेजोल्यूशन यहाँ चेक हो एंड देन हमारा फ्रेम रेट जो कि यहाँ 29.97 है और ये चीज हमने Project Settings में की हुई थी। ओके, इसके बाद हम आएंगे क्वालिटी में और यहाँ से इसे रेस्ट्रिक्ट करेंगे 5000 केबीपीएस में ताकि इसका जो फाइल साइज है वो यहाँ मीडियम रहे, ताकि अपलोड होने के बाद इसका कंप्रेशन कम हो। ओके, उसके बाद हम आएंगे यहाँ अपने रेट कंट्रोल में और इसे रखेंगे कांस्टेंट बिट रेट में and then tuning to high quality and to pass to full. Okay, so ये SETTINGS है हमारे वीडियो के लिए। अब हम आएंगे नीचे और यहाँ से एडवांस SETTINGS को ओपन करेंगे और यहाँ से हम दो चीज चेंज करेंगे एंड ये रहेगा हमारा कलर के लिए, जिसके बारे में मैंने इंट्रो में बात किया था। सो कलर स्पेस टैग हमारा रहेगा P C P three D C I और गैमा टैग रहेगा हमारा एस आर जी बी, जो कि मोस्ट सूटेबल है हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के लिए। ओके, इसके बाद हमें आना है लास्ट में। अगर आपके वीडियो में सबटाइटल्स है, लाइक मेरे में अभी सबटाइटल्स है और मैं चाहता हूं कि ये वीडियो में बर्न हो जाए, यानी कि वीडियो में ये एम्बेडेड रहे, तो मैं यहाँ से EXPORT सबटाइटल में चेक करूंगा और इसके अंदर फॉर्मेट में मैं चूज करूंगा बर्न इनटू वीडियो और यहाँ से finally add to render queue and ये हमारा रील अब यहाँ से हम रेंडर कर सकते हैं like this. So these are the exact settings जो कि मैं यूज करता हूं और आप भी इसे यूज कर सकते हो। ऑल्सो मेक श्योर कि आप इसका प्रीसेट भी यहाँ बना लो ताकि आपको ये SETTINGS यहाँ बार बार फिल करना ना पड़े और आप ये सारे सेम SETTINGS यहाँ एक क्लिक में ही लोड कर पाओ। ओके, सो मैं इसे अभी रेंडर होने देता हूँ। सो प्रीसेट क्रिएट करने के लिए सिंपली जाएंगे हम यहाँ और इस थ्री डॉट में क्लिक करेंगे और यहाँ से चूज करेंगे save as new preset. Finally इसका नेम देंगे like Instagram reels H D and यहाँ से okay and we are good to go. So these are the exact setting जो मैं अपने Reels में, अपने Shorts वीडियो में यूज करता हूँ ताकि मैं यहाँ एक हाई क्वालिटी वीडियो इंस्टाग्राम में अपलोड कर पाऊँ विथ लेस कंप्रेशन।